Welcome to City Commerce Academy online classes. इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे GST Payment से रिलेटेड हर वो बात जिसे आप जानना चाहोगे और कहीं ना कहीं जिन सारी बातों का पता होना हमारे लिए बेहद ज़रूरी है। और इसमें हमारे मेन पॉइंट रहेंगे GST Payment का चलान कैसे जनरेट होगा, अगर हमने काउंटर पेमेंट करनी है बैंक में तो उसका प्रोसीजर क्या रहेगा, एनईएफटी के जरिए आरटीजीएस के जरिए पेमेंट करनी है तो उसका प्रोसीजर क्या रहेगा, और साथ में अगर हम E-payment करते हैं, ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो उसका सिस्टम क्या रहेगा, और अगर हम चलान जनरेट करने के बाद जस्ट उसे सेव करना चाहें तो उसका प्रोसीजर क्या रहेगा, एंड अगर हमसे कोई चलान गलत क्रिएट हो जाए तो then उसका हम क्या करेंगे। और इन पॉइंट्स के साथ साथ हम इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर, साथ में इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर और इलेक्ट्रॉनिक Liability Register के बारे में भी डिस्कस करेंगे, इनका क्या रोल रहेगा हमारे जीएसटी पोर्टल में। और इन सारे के सारे पॉइंट्स को प्रॉपरली समझने के लिए हम एक एक्चुअल पेमेंट करेंगे जीएसटी की, सो that कि आप सारे के सारे जो स्टेप्स हैं जीएसटी पेमेंट्स के उनको प्रॉपरली देख सको, उनको समझ सको। और इसके लिए हम ओपन करते हैं goods and service tax network की जो वेबसाइट है gst.gov.in। तो ये है हमारा जीएसटी नेटवर्क का वेब पोर्टल। हो सकता है बहुत बार पहले भी आपने इस वेबसाइट को विजिट किया हो। चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे लॉगिन करेंगे, अपना यूज़र नेम और हम पासवर्ड एंटर करेंगे। देखिए यूज़र नेम और पासवर्ड सिर्फ उसी कैंडिडेट, उसी पर्सन के पास हो सकता है जो जीएसटी में रजिस्टर्ड है, जिसके पास जीएसटी का नंबर है। तो यहाँ हम अपना यूज़र नेम, पासवर्ड एंड उसके बाद जो रिमेनिंग करेक्टर्स हैं इसको एंटर करते हुए जस्ट लॉगिन करेंगे। एंड उसके बाद जैसे ही लॉगिन होगा हम बेसिकली प्रोसीड करेंगे, हमारे पास ओपन होगा ये डैशबोर्ड। देखिए हमारी ये जो क्लास है बिल्कुल एक लाइव क्लास है जीएसटी नेटवर्क वेब पोर्टल पे। आज की डेट में जो हमारी डैशबोर्ड की अपीयरेंस है कुछ ऐसे है, थोड़ा बहुत इसमें फेरबदल होता रहता है टाइम टू टाइम, लेकिन जो इसमें बेसिकली मेन पॉइंट्स हैं, जो हमारे मेन ऑप्शन है वो ऑलमोस्ट सेम रहेंगे। यहाँ हमारे पास देखिए डिफरेंट ऑप्शंस हैं। सर्विसेज में हम यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सर्विसेज अवेलेबल हैं। रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड है, लेजर से रिलेटेड है, जिसमें हमारा electronic cash ledger, electronic credit ledger, electronic liability register की हमें डिटेल मिलेगी। रिटर्न फाइल करने से रिलेटेड डैशबोर्ड है और पेमेंट से रिलेटेड यहाँ क्रिएट चलान, सेव्ड चलान और चलान हिस्ट्री से रिलेटेड है। और इसके सारे के सारे जो क्विक लिंक हैं हमें हमारे डैशबोर्ड पे बाहर भी मिल जाएंगे। हम यहीं से रिटर्न डैशबोर्ड पे जा सकते हैं, चलान क्रिएट कर सकते हैं एंड अगर कोई हमारा नोटिस वगैरह है तो उसे व्यू कर सकते हैं। चलिए अब हम जीएसटी की पेमेंट करने से पहले कुछ बातें हमारे पास जो लेजर में इलेक्ट्रॉनिक्स कैश लेजर है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर हमारा एक वॉलेट की तरह है। जब भी हम कोई पेमेंट करेंगे जीएसटी की तो सबसे पहले वो हमारे इस इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में आएगी एंड यहीं से हम पेमेंट कर पाएंगे। देखिए एक बात आप यहाँ पे ख़ास तौर पे ध्यान रखना, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में अमाउंट ट्रांसफ़र करना एक अलग बात है और जीएसटी लाइबिलिटी की पेमेंट करना दूसरी अलग बात है। जब हम कोई भी पेमेंट करेंगे सबसे पहले वो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में आएगी एंड उसमें से उतने ही पैसे डिडक्ट होंगे जितनी हमारी जीएसटी की लाइबिलिटी रहेगी। और जीएसटी लाइबिलिटी को पे ऑफ करने के बाद इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जो बैलेंस बचेगा वो हम नेक्स्ट टाइम जो हमारी पेमेंट होगी उसमें हमारे काम आ जाएगा। देखिए इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जब भी हम कोई अमाउंट ट्रांसफ़र करेंगे यानी जब भी जीएसटी की पेमेंट करेंगे तो एक बात और ख़ास तौर पे ध्यान रखेंगे, हमारा जो बैलेंस आईजीएसटी का अवेलेबल है इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में उसके साथ हम आईजीएसटी लाइबिलिटी की ही पेमेंट कर पाएंगे और जो सीजीएसटी का बैलेंस है उसके साथ हम सीजीएसटी लाइबिलिटी की पेमेंट कर पाएंगे और साथ में स्टेट जीएसटी या फिर यूटीजीएसटी का जो बैलेंस है उसके साथ उसी की पेमेंट कर पाएंगे। यानी आप यूं लगा लीजिए कि हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर यानी जो हमारा वॉलेट है उसमें हमारी थ्री पॉकेट्स हैं, एक आईजीएसटी की है, एक सीजीएसटी की है, एक स्टेट जीएसटी या फिर यूटीजीएसटी की है। तो इन सारे के सारे जो पॉकेट्स हैं उसमें हमने अलग अलग अमाउंट ट्रांसफ़र करना है। और यहाँ पे अगर हम अपने इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर का प्रेजेंट बैलेंस चेक करना चाहें तो जस्ट हमें यहाँ पे क्लिक करना है, तो यहाँ हमारा जो प्रेजेंट बैलेंस है इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर का वो आ जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के साथ साथ हमारे पास एक लेजर और है, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर। इसमें हमारा बैलेंस आएगा जो हमें इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलेगा हमारी इनवर्ड सप्लाई पे। तो यहाँ हम जस्ट क्लिक करके इसका बैलेंस भी देख सकते हैं। वैसे जब भी हम जीएसटी लाइबिलिटी की पेमेंट करेंगे तो उसमें हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर है इसे यूटिलाइज करने के बाद हमारे पास जो लाइबिलिटी बचेगी उसको हम इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के साथ पे ऑफ करेंगे और जो हमारी जीएसटी की लाइबिलिटी है उसे हम इलेक्ट्रॉनिक Liability Register में भी व्यू कर सकते हैं एंड उसका बैलेंस भी हमारा जस्ट यहाँ पे क्लिक करके चेक हो जाएगा। चलिए अब हम देखते हैं इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में कैसे हम अमाउंट ट्रांसफ़र करते हैं, यानी जीएसटी की पेमेंट हम कैसे करते हैं। उसके लिए हम चलेंगे यहाँ पेमेंट सेक्शन में और यहाँ पे अगेन हमें तीन ऑप्शन मिलेंगे, क्रिएट चलान, चलान हिस्ट्री, साथ में सेव्ड चलान। जीएसटी की पेमेंट करने के लिए सबसे पहले हमें चलान जनरेट करना पड़ेगा एंड उसके लिए हम चलते हैं क्रिएट चलान ऑप्शन में और यहाँ हम जो जीएसटी की हमारी टैक्स लाइबिलिटी है उसे पे करने के लिए जो अमाउंट है हेड वाइज एंटर करेंगे। जैसे सीजीएसटी की हमारी टैक्स लाइबिलिटी 500 रुपीज़ है तो उसे एंटर करेंगे। आईजीएसटी की हमारी लाइबिलिटी सपोज करो 1000 रुपीज़ है तो यहाँ हम 1000 एंटर करेंगे। एंड उसके बाद हमारे पास यहाँ चंडीगढ़ यूटीजीएसटी है। अगर आप जिस स्टेट का आपके पास नंबर है आप उस नंबर से जब लॉगिन करोगे तो यहाँ आपके स्टेट का नाम आएगा। तो यहाँ हम अपनी जो हमारी स्टेट की जो टैक्स लाइबिलिटी है उसे एंटर करेंगे। सपोज करो 500 रुपीज़ है और यहाँ जो चलान का टोटल अमाउंट है वो ऑटोमेटिक आ जाएगा। इसके अलावा अगर आपने किसी इंटरेस्ट की पेमेंट करनी है, जैसे आपने कोई टैक्स डिले डिपॉजिट कराया है तो उसका इंटरेस्ट है या आपको कोई पेनल्टी लगती है तो उसके अमाउंट अकॉर्डिंगली यहाँ आ जाएंगे।
और अब जो हमारा यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप है, हम पेमेंट मोड सेलेक्ट करेंगे। पेमेंट मोड हमारे पास यहाँ थ्री टाइप के हैं, E-payment है, ओवर द काउंटर है और एन ई एफ टी या फिर आर टी जी एस है। और ये पेमेंट हम अपने अकाउंट से ऑनलाइन करेंगे तो उसके लिए E-payment ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे एंड उसके बाद जस्ट हमने जनरेट चलान पे क्लिक करना है और हमारा जो चलान है वो ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाएगा। एंड इस चलान में आप देख सकते हो हमारा सी पी I N number है, चलान जनरेट करने की डेट है और साथ में एक्सपायरी डेट भी है, यानी इस डेट से पहले पहले हमें इस चलान की पेमेंट करनी पड़ेगी, अदरवाइज ये चलान ऑटोमेटिकली एक्सपायर हो जाएगा। और यहाँ जो हमारे टैक्स पेयर की डिटेल है वो ऑटोमेटिकली आ जाएगी क्योंकि सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जीएसटी नेटवर्क के पास एक टैक्स पेयर से रिलेटेड पहले से ही होती है। एंड चलिए अब हम इस चलान की पेमेंट करते हैं और उसके लिए जस्ट हम यहाँ एक बार फिर से जो हमारा मोड ऑफ पेमेंट है उसे सिलेक्ट करेंगे एंड उसके बाद हमारे पास इन बैंक्स की लिस्ट आ जाएगी जिनके जरिए हम ये ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, यानी इनमें से किसी एक बैंक की हमारे पास इंटरनेट बैंकिंग की फैसिलिटी होनी ज़रूरी है। चलिए हम यहाँ पे ये payment State Bank of India के जरिए करेंगे तो State Bank of India select करेंगे और उसके बाद टर्म एंड कंडीशंस को चेक करते हुए मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे। और अब हमारे पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की जो लॉगिन विंडो है वो अपीयर होगी एंड यहाँ जो हमारी बैंक से रिलेटेड डिटेल है वो हम एंटर करेंगे, जैसे नेम और पासवर्ड आएगा एंड उसके बाद हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे। देखिए अगर आप किसी दूसरे बैंक से पेमेंट करते हो तो विंडो जो है उस बैंक के अकॉर्डिंगली अपीयर होगी। यहाँ हमने State Bank of India use किया है तो उसकी विंडो है। एंड जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो देखिए ये हमारा जो पेमेंट है, पेमेंट करने से रिलेटेड एक बार जो पेमेंट डिटेल है वो फिर से हमारी स्क्रीन पे अपीयर हुई है। यहाँ हमारी टोटल डिटेल है, मर्चेंट नेम है, सी पी I N हमारा नंबर है, ट्रांजैक्शन आईडी है एंड जो टोटल अमाउंट है बेसिकली I G S T का कितना है, एस जी एस टी का कितना है, सी जी एस टी का कितना है, इसमें टोटल हमारा अमाउंट जो है मेंशन है, यानी प्रॉपर डिटेल है हमारी इस चलान की। और अगर अभी भी हमसे कोई मिस्टेक हुई है तो हम रीसेट कर सकते हैं इन्फॉर्मेशन को, अदरवाइज हम कंफर्म करने के बाद आगे प्रोसीड करेंगे। और इसे कंफर्म करते ही जो हमारा चलान है उसकी पेमेंट हो जाएगी। एंड पेमेंट होने के बाद हमारा हम यहाँ पे बेसिकली ऑनलाइन रिसिप्ट्स देख सकते हैं। देखिए एसबीआई की हमारी रिसिप्ट्स आई है जिसमें रेफरेंस नंबर है, डेबिट अकाउंट नंबर है, सी पी I N है, अमाउंट है, अमाउंट इन वर्ड्स है, स्टेटस है एंड डेबिट ब्रांच है। सारी की सारी इन्फॉर्मेशन ये हमारी स्क्रीन पे है हमारी इस चलान को पेमेंट करने से रिलेटेड। और ये पेमेंट प्रोसेस होने के कुछ सेकंड के बाद जो हमारी वेबसाइट है वो ऑटोमेटिकली डाइवर्ट हो जाएगी जीएसटी नेटवर्क की जो वेबसाइट है। एंड इन this way आप देख सकते हो कि हम दोबारा जो हमारा डैशबोर्ड है बेसिकली जो हमारा जीएसटी नेटवर्क की वेबसाइट है हम उस पर आ चुके हैं। और यहाँ पेमेंट समरी में हमारी ट्रांजैक्शन का स्टेटस आएगा। बैंक से वेरीफाई होने के बाद ये ट्रांजैक्शन हमारे इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में रिफ्लेक्ट करेगी। चलिए एक बार हम अपने इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर का जो स्टेटस है वो भी देख लेते हैं। और यहाँ इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जो हमने अभी पेमेंट की है इसका अमाउंट ऐड हो जाएगा, लेकिन अगर हमारी ट्रांजैक्शन वेरीफाई अभी नहीं हुई है तो जब तक वेरीफाई नहीं होती तब तक उसका स्टेटस पेंडिंग रहेगा और यहाँ हमारा अमाउंट ऐड नहीं होगा।
चलिए इस चलान का हम स्टेटस देखते हैं और उसके लिए हमें अगेन जाना होगा सर्विसेज में एंड उसके बाद जैसे हम पेमेंट में क्लिक करते हैं, यहाँ आप देख सकते हो हमारे पास चलान हिस्ट्री ये ऑप्शन है, जस्ट इसे क्लिक करेंगे तो यहाँ हमारे पास जो सारे के सारे चलान्स हैं बेसिकली जो आज तक हमने जनरेट हुए हैं या पे किए हैं उनकी डिटेल आ जाएगी। देखिए इसमें ये चलान हमारा एक्सपायर्ड है क्योंकि इसकी हमने पेमेंट नहीं की, दो चलान हमारे फेल हो चुके हैं और उसके बाद हमारा एक चलान है टू थाउजेंड रुपीज़ का जो ऑलरेडी पेड हो चुका है एंड इसका बैलेंस भी हमारा इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में ऐड हो चुका है। और यहाँ पे स्टेटस हमारे करंट चलान का है जिसकी अभी हमने पेमेंट की। देखिए जब आप खुद से पेमेंट करोगे तो अगर वो चलान इमीडिएट वेरीफाई हो जाता है तो यहाँ स्टेटस पेड आ जाएगा और जो हमारा अमाउंट है इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में ऐड हो जाएगा। लेकिन अगर ये वेरीफाई इमीडिएट नहीं होता तो पेंडिंग फॉर अप्रूवल ये स्टेटस रिफ्लेक्ट रहेगा आपके यहाँ पे। वैसे इन चलान में अगर आप किसी की भी डिटेल देखना चाहो तो जस्ट हमने यहाँ पे CPIN number पे क्लिक करना है तो उसकी डिटेल हमारी स्क्रीन पे अपीयर हो जाएगी। ये देख सकते हो आप, ये सारी की सारी हमारी इस चलान से रिलेटेड डिटेल है। हम इस चलान को डाउनलोड भी कर सकते हैं और उसके लिए जस्ट हमने यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है, हमारा ये चलान है डाउनलोड हो जाएगा, इसे हम देख सकते हैं। इसका हम प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। और अगर जीएसटी की पेमेंट आप बैंक काउंटर पे करना चाहो या फिर एनईएफटी के जरिए करना चाहो तो उसके लिए जस्ट हम एक बार चलान जनरेट करेंगे, उसको सेव करेंगे और यहाँ से डाउनलोड करके जस्ट उसका प्रिंट आउट लेने के बाद उसे हम बैंक में डिपॉजिट करा सकते हैं। लेकिन जब आप कोई भी पेमेंट बैंक में करोगे तो वो हमारे क्रेडिट कैश, जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक कैश रजिस्टर है उसमें रिफ्लेक्ट होने में एक या दो दिन का टाइम लगेगा उसमें, लेकिन ऑनलाइन पेमेंट हमारी इमीडिएट ऑलमोस्ट क्रेडिट हो जाती है। और अगर आप कोई भी चलान जनरेट करने के बाद उसकी पेमेंट नहीं करते तो वो ऑटोमेटिकली एक्सपायर हो जाएगा। अगर हमसे कोई चलान गलत भी जनरेट हो जाए तो आप उस चलान को छोड़ दीजिए, एक नया चलान जनरेट करके उसकी पेमेंट कर दीजिएगा। तो ये मेथड रहेगा इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में अमाउंट ट्रांसफ़र करने का, यानी जीएसटी की पेमेंट करने का। हमारी अकाउंटिंग एंड टैक्सेशन से रिलेटेड जो दूसरी क्लासेस हैं उनकी डिटेल के लिए और साथ में अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशंस के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आपको जीएसटी से रिलेटेड ए से लेके जेड तक हर पॉइंट लर्न करना है तो उसके लिए हमारी वेबसाइट ज़रूर विजिट कीजिएगा, जिसका लिंक आपकी स्क्रीन पे रिफ्लेक्टेड है। हमारी वेबसाइट का नाम, हमारी जो वेबसाइट का यूआरएल है online C C A dot com है। तो इस क्लास में इतना ही। Thank you very much.